अभी कॉंग्रेस पार्टी ने क्या काम किया और किस ढंग से राजस्तान को आगे बढ़ाया आर्थिक द्रस्टी से, सामाजिक द्रस्टी से और सिक्षन छेत्र में और आरोग्य के द्रस्टी से ये सारी चीजे हमारे मुख्यमंत्री जी ने बताएं। मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ क्योंकि उन्होंने इतने स्कीम्स राजस्तान में जारी किये, शाहिद ही किसी स्टेट में इतने कल्यानकारी योजनाएं जारी किये हुँगे। ये जन्ता के लिए किये, ये आप के लिए किये, और यहां के गरीबों के लिए उन्होंने अनेक कदम उठाया, और आज इसकी कॉंपुटिशन करने के लिए बीजेपी वाले भूत कोशिस कर रहे हैं। सिर्फ राजस्तान का ही नहीं, हमने जो घोशना करते हैं कॉंग्रेस पार्टी वाले, उसको बड़ा चड़ा कर, फिर वो भी घोशना करने की शुरू किये। हम करनाटक में ग्यारंटी स्कीम लागू की, तो अब बाकी के लोग भी ग्यारंटी स्कीम शुरू किये। लेकिन इससे पहले भी राजस्तान में अशुक घ्यालोड जी ने बहुत से ग्यारंटी स्कीम अनाउंस की, फिर लागू भी किया। अनाउंस करना ये हमेशा कोई भी करते हैं, जैसा बोधी साब बोलते हैं कि हर साल मैं 2-2 करोड की नुकरियां दोंगा। बोले या नहीं बोले? बोले? दो करोड नौकरिया मिली? नहीं मिली. 15 लाक रुपए आपके जेब में डालता हूं बोले. डाले? दिये होंगे भई, क्योंकि आशोग घिलाउट को डर के तो कम से कम दिये होंगे? नहीं दिये हैं, तो उनको भी डर रहे हैं. ना जनता को डर रहे हैं, ना भई, मंत्री, मुख्य मंत्री, ये लोग क्या कहींगे? एक प्रदान मंत्री अपनी जवान देता है, लेकिन उस पर चलता नहीं. लेकिन आपके मुख्य मंत्री जी, जो वचन आपको दिये थे, वो निभाया या नहीं नहीं? उन्हों तो निभाया, जैसा कि जो पहला राज है, राजस्तान, जहाँ पर स्वास्त का अधिकार उन्हों ने दिया, दिया या नहीं दिया? तो ये किसी बीजेपी की सरकार ने दि, सिर्फ बात करते गए, और अब मोदी जी कितने बारा है, राजस्तान को मुझे मालूम नहीं, उसकी गिंती तो गैलोट साब के पास होगा, या यहां के मंत्री लोगों के पास होगा, लेकिन वो फिरते ही रहते हैं, पार्लमेंट मे कम बैड़ते हैं, लेकिन हर राज में चुनाओं के लिए, प्रचार के लिए, वो दवड़ते ही रहते हैं, और ये तो हमारे करनाटक में गए, इतना दवड़े, इतना दवड़े, दिल्ली से आये, गली-गली घुमें, फिर भी उनको येश नहीं मिला, उसी डंग से, उन्होंने जो जो वाइदा करके आये, उसको एक भी निभाया नहीं, यहां पर, पहले लोग अकबारों में पढ़ते थे, बहुत से लोग, पैसे की खमी के वज़े से, हॉस्पिटल नहीं जा सकते हैं, लेकिन, उनकी दुर्दशा देखकर, गैलोड जी ने, उसका इंतजाम किया, और इलाज के लिए, पच्चीस लाक रुपे का लिमीट, रखकर उन्हें काम करके दिखाएं, ये है काम, ये स्लोगन नहीं, सिर्थ आएं बोले चले गएं, नहीं, ये करके दिखाएं, आपको उसका फाइदा मिला, दियाद के मेरे माँ बहिनों को फाइदा मिला, नवजवानों को फाइदा मिला, पच्चीस लाक तक, किसी ने किया है, किसी राच में भी नहीं किया, तो ये काम, वही आदमी कर सकता है, जिसको गरीबों के बारे में हमदर्दी होती है, जो गरीबों के बारे में, उनके तकलिपों को जानता है, वही आदमी ऐसे काम करता है, वो ही पार्टी करती है, कॉंग्रेस पार्टी के जो भी काम है, वो गरीबों के हित में है, चाहे मन्रेगा लो, यहां पर हमारे जोसी साब भी बैटे हैं, कि मन्रेगा कारिक्रम यहां बहुत बड़े पैमाने में चलता है, लेकिन जो पैसा यहां पर चीप मिनिश्टर खर्च करते हैं, गरीबों के उपर, वो मन्रेगा का पैसा भी जल्दी नहीं मिलता, बात तो बड़े करते हैं गरीबों के लिए, लेकिन पैसा नहीं देते हैं, दूसरा 21 लाख लोकों को उनका किसानों का कर्ज माप कर दिया, सोला हजार करोड यह कर्ज माप कर दिया, और शेहरी रोजगार ग्यारेंटी यह उजना शुरू हो गई है, शुरू है या नहीं हो गई है, तो यह जो ग्यारेंटीज है, बिजली का फिल, उसमें भी रहात मिला, और उज्जवला सिलंडर, पान सो रुपय में, लाख परिवारों को, चात्र लाख परिवारों को उन्हों ने दिया, तो यह है हमारा काम, और क्या आप चाहते हैं, ऐसे कल्यानकारी, लोकोपयोगी, योजुनाओं को, उसका काम करने वाले, उनकी सरकार बनना चाहिए, या जूट बोलने वालों की सरकार चाहिए, या आपको सोचना होगा, आप तो सोचके यहीं आए, आपको फिर एक बार कॉंग्रेस की सरकार यहा आना चाहिए, ना, आना चाहिए, तो इसलिए आपको अब घर-घर जाके प्रचार करना होगा, यह अच्छा है, क्योंकि जब फिर से यहाँ पर कॉंग्रेस की सरकार आई, तो पार्लिमेंट में, दो हजार चोबीस में, दिल्ली में, फिर दिल्ली में भी कॉंग्रेस सरकार आएगी, इसके लिए आपको मजबूत बनना होगा, इसके लिए आप लोग काम करना होगा, दूसरी चीज मैं सुनता हूँ, भई यहाँ पर नहर परियोजना, एक इरिगेशन प्राजेक्ट है, जिसको मोदी जी ने दो बार वाइदा किया था, इसा सुना मैं, एक जैपूर में, दूसरा और और एक जगे, उन्होंने दो बार यह नहर के बारे में कहा था, कि मैं इरिगेशन प्राजेक्ट के लिए पैसे देता हूँ, आज तक उसका पता नहीं, लेकिन, हमारे कॉंग्रेस की सरकार, इसको कम से कम 25,000 करोड तक अपने पैसों से खर्च करके उसको आगे बढ़ा रही है, लेकिन मोदी साब एक पैसा भी इसको नहीं दिये, सच है नहीं, क्या जोशी साब सच है, एक पैसा भी नहीं दिये, लेकिन वो बात बहुत करते हैं, लेकिन दोस्तों, जो इमानदारी से काम करते हैं, उन सब को आप मदद करना चाहिए, दूसरी चीज और एक चीज मैं कहूँगा कि राजस्तान एक ऐसी भूमी है यहाँ पर यह वीरों के लिए यह वीरों की भूमी है और देश के आजादी के लिए लड़ने वालों की भूमी है और गरीबों को बचाने वाली यह राजस्तान भूमी है पहले तो सर्फ राजे महाराजों के हाथ में था जमीन उनके पास पैसा उनके पास सब कुछ उनके पास था लेकिन जब मात्बा गांधी जी ने जवरलाल नेरू जी ने देश को आजाद कराया तो भू सुदारना कानून आया गरीबों के लिए कल्यान के बहुत से योजना ही आए डाटर बावाजब अम्बेड करने जो समीदान लिखा उसमें गरीबों को बचाने के लिए उनके हकुक दिलाने के लिए उन्होंने खूब लड़ा और पंडी जवरलाल नेरूजु ने उनको सपोर्ट किया और गरीब से गरीब आदमी भी वोट देता है उसके पास पैसे हो या ना हो जमीन हो या ना हो वो लगपती हो या ना हो उसको वोट का अधिकार है और वोट के अधिकार से ही वो देश को आगे बढ़ाना चाहता है तो ये जो बावा साब अमेड कर पंडी जवरलाल नेरूजी ने काम किया ये देश के लिए बहुत बड़ा काम और गरीबों के लिए बहुत बड़ा योगदान है बाईयो राजस्तान के हालत आपको मालूम है पानी के लिए लोग तड़बते रहते हैं तूर दूर से लाते हैं ऐसी एवजनाओं को भी केंदर सरकार मदद नहीं करती और यहां सेंट्रल के चार मिनिस्टर है कितने मुझे मालूम ने सेंट्रल मिनिस्टर्स यहां है और पच्चीश लोग यंपीज है इसके बावजूद भी केंदर सरकार से राजस्तान को क्यों नहीं पैसा ज्यादा मिलता नहीं कहा ज्याता है वो पैसा अरे आप सब केंदर सरकार चलाते हो और यंपीज यहां से चुनके आए हमारा एक भी यंपी नहीं है वाँ आवाज उठाने के लिए भी नहीं है सारे लोग मोधी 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 बोलके वोट दिये लेकिन मोधी क्या किया मोधी ने तो धोका आपको दिया लेकिन जिन यंपीज को आपने चुनके भेज़े दे उन्हों भी आपको धोका दिये उन्हों कुछ नहीं ला सके राजस्तान को कुछ नहीं दिला सके ना पैसा ना पा कोई ये गरीब आदमी किसी होटल में गया पानी पीने के लिए तो उसके हाथ में से गलास फुट गई तब गल्ले पे जो बढ़ता है आदमी पैसा उसुल करने के लिए तो वो बोला कि पहले ऐसे तो चिट्टी गिटी नहीं लिखते थे पुकार के बोलते थे वह एक इसम च आएके आठाना ऐसा बोलते थे अब तो चिट्टियां वो ये मिलते लेकिन ये गरीब आदमी पानी पीने के लिए जब गया उसके हाथ से गलास फिसल गई और फुट गई तब वो पाप विचा रहा डर के वो जा रहा था तब वो जिस गले पे एक आजमी बैठा था तो पाप विचरा पानी भी नहीं पीहा कुछ भी नहीं लेकिन गलास फुटा वो बारा ने उसको देना पड़ा क्योंकि पैसे नहीं थे बोलके वो पानी पीने गया था वैसा यहां पर गरीबों के लिए हम नहर बना दर चाते हैं पैसे नहीं हम गरीबों को पीने के पानी की व्युस्ता करना चाते हैं पैसे नहीं और यहां के जितने भी MPs है वो भी चुपड़ते हैं मैं किसी का नाम नहीं नहीं न चाता हूँ क्योंकि काम अगर करते हैं उनको हम कहेंगे भै ठीक है आपकी नुमाइंद की अच्छी कर रहा है तो आपकी नुमाइंद की अगर अच्छी नहीं करता है तो उसको क्या करना चाहिए जो आगे इलेक्शन आने वाला है उसको सबक सिकाना चाहिए भाईयो राजस्तान में सरकार गिराने की कोशिश बहुत होई कि उनको सर्ण नहीं हो रहा था केंदर सरकार हमेशा यह कोशिश करते रही जहां पर उसकी मिजॉर्टी नहीं वह सरकार गिराओ फिर बीजेपी को लाओ वो ऐसा यहां कर रहे थे लेकिन यहां के MLA यहां के लोग यहां के लीडर्स मुक्यमंत्री सब मिलके गिर्ती हुई सरकार को बचाए और आज सब यह स्कीम सहा रहे यह स्कीम आए इसलिए कि सरकार बच गई है अगर जाती तो फिर उनके हाथ में जाता कुछ नहीं होता करनाट्रेक में सरकार उन्होंने पहले गिराया गोवा में गिराया मनीपूर में गिराया उत्तरकंड में गिराया हर जगे सरकार महराश नहीं गिराया हर जगे उनका काम हम तो चुनके नहीं आते जो चुनके आते उनको ही लेकर खरीद के अपनी सरकार बनाना ये उनकी आदत है तो इसलिए आप मजबूत लोग हों लड़ाकों लोग हों आपने सरकार को बचाया इसलिए आज पूरे कारिकरम आपको मिल रहे हैं चाहे वो ग्यास का हो, चाहे वो पानी का हो, चाहे वो खेती का हो, चाहे किसानों का हो, सब समझाये आज हल हो रहे हैं। बाईो, मोदी जी आके एक बाशन किये थी, यहाँ पर, उन्होंने क्या कहा था, कि वही यहाँ पर लाल डाइरी मिली है, और लाल डाइरी मिली है, उसमें क्या-क्या घोटाला है, मैं बताऊंगा उन्होंने कहा, साब, वह लाल डाइरी में क्या लिखा है, आपको मालूम, लाल डाइरी में लिखा है, कि आने वाले चुनाओं में, कांग्रेस पार्टी, राजस्तान में अपनी सरकार बनाएगी, तो अगर चाहते हैं तो वो लेके जाओ देखो और एक बार अरे जो काम हम कर रहे हैं उस काम को देखी है तुमारी लाल डायरी है पीली डायरी है काली डायरी है वो लेके क्या करते हैं हमने जो काम किया उदर देखो लेकिन उसकी टीका तो आप नहीं कर सकते हैं और और लोकों से ये कहां आपने कि देखिए ये सरकार जो काम कर रही है और हमारे अशो ग्यालोड के नेतरत में काम हो रहा है इसको कितना मार्क्स देना कितना मार्क्स देना मैं तो जीरो मार्क्स देता हूँ ऐसा मोधी सामने बोला मैं पूचता हूँ जीरो मार्क्स आप दे रहें क्या इसके लिए दे रहें कि किसानों को जो हमने फाइदा पहुचाया उनका कर्ज माप किया इसलिए आप जीरो मार्क्स देना चाहते हूँ और उसके अलावा भी आपने जो लोगों को ये कहा कि ये सरकार कुछ काम नहीं की इसको तो मैं जीरो मार्क्स देता हूँ उन्होंने बार बार कहा तो इसलिए भाईयो जो काम हमने किये हैं वो सब आपको मालूम है और उसके अलावा भी जो आज यहां पर गरीबों को वाईदे जो किये थे वो निभाए उसके अलावा मैं यहीं पूछूंगा कि जब कोई मदद नहीं करता सेंट्रल गवर्मेंट से हमारे को तो इसके उनको हमारे लिए बोलने का कोई भी हक नहीं है और एक बात मैं कहूँगा कि जो लोग गरीबों को देखते नहीं आज गरीब और अमीर में इतनी खाई है हम उसको सभी लोग अब देख रहे हैं अमीर अमीर बंदे जा रहा है गरीब गरीब बंदे जा रहा है और इस देश में अठ्या नव लोग देश की संपत्ती लूट रहे हैं वो सब मोधी सार के दोस्त थे 58 परसेंट और गरीब सिर्फ 2-3 परसेंट में जी रहा है और उद्योग पती के कर्ज माप होते हैं तेरा लाग चौदा लाग गरीब हों का किसानों का अगर कर्ज माप करो अगर कहिंगे तो उनको लाटी गोली चलाते हैं और आपको मालूम है दिल्ली के बॉर्डर पे हजारों किसान पैटे हुए थे उसमें से 750 लोग मर गए लेकिन मोदी साहब कुछ नहीं किये से बात तो बहुत करते हैं और काम कुछ नहीं करते हैं अब महिला आरहट करना आपको मालूम है एक तो रावल जे ने भी ये सवाल उठाया है हम भी उठाये है हमारी पार्टी भी उठाये कि खास करके बैक्वर्ड क्लास के लोगों की जनगणना होनी चाहिए और गरीबों को उनका हिस्सा मिलना चाहिए हम किसी को नुक्सान नहीं करना चाहते हैं या किसी खौम को अलक रखना नहीं चाहते हैं हम एक जूट हो के चलना चाहते हैं लेकिन उसके हिस्से का क्या है वो दे दे हो जैसा HCST को भी मिला वैसा जनगणना के आदार पर अगर आप काम करेंगे तो बैक्वर्ड क्लास के लोगों को उनका हक मिलेगा उनको सब मालुम होगा कितने बच्चे उनमें पड़े हैं कितने लोग क्यों के पास जमीन हैं कितने लोगों के पास पैसा हैं कितने लोग इंकम टैक्स देते हैं कितने लोग बेपार करते हैं कितने लोग ग्रैजुएट हैं कितने लोग अफसर हैं कितने लोग सेक्रेटरी इसका हिसाब मिलता है उसके बाद उसको जहां बिटाना है वह बिटाके उसको मदद कर सकते हैं। इसलिए हम वाठ के जनकानना पूच रहे हैं। ये मोदी साभ बोल रहे हैं देखो बैकवर्ण क्लास को सबको यह लोग बाट रहे हैं। अरे भई हम नहीं बाट रहे यह तुमारी आदत है धरम के नाम पे जाद के नाम पे तुम बाटने वाले हो हम नहीं बाटने वाले हम तो भारत चोड़ो यात्रा करने वाले हैं हम कन्या कुमारी से कश्मीर तक 4500 पैदल हमारे लीडर ने चला है तुमारा को ये आदमी चला है साइतना कहीं आपने दुख दर्द देखा दूसरों को ठीका करते हैं ये लीडर सोने के चम्चे से खाते हैं फलाना करते हैं अरे जो आदमी इतना फिर रहा है सब के लिए उदर देख रहे नहीं लेकिन कांग्रेस के बारे में टीका करना कांग्रेस के बारे में कहना ये बात चल रही है लेकिन हम हमेशा लड़ते हुए आए हैं लड़ते रहेंगे और जितना भी जो भी काम हमने किया है वो आपको मालूम है चाहे इंद्रा नहर हो, क्या इंद्रा नहर, ये क्यनल, क्या मोधी ने बनवाया है, कॉंग्रेस ने बनवाया, एम्स किस ने बनाया, कॉंग्रेस ने बनवाया, जहां जहां भी बड़े डैम्स बने, वो सब कॉंग्रेस ने बनाया, आप कुछ नहीं बनाये, सब को जगडा ल देश के लिए हम लड़ने वाले। परसून की फोटो देखा में। कहां पर पारवती कुंड वहाँ पर फोटो देखा। उपर सफेद कपड़े डालें। अंदर क्या है वोले तो जाकीट पैंट है। उपर से एक सफेदू जैसा बेस डालके आते ना वैसा बेस डालके वो पार्वती कुंड के सामने जाके बैठे कि इतने महां इतने ये ने जो भगवान के बारे में श्रद्दा रखने वाले चीप मिनिस्टर प्राइमिनिस्टर है ये दिखाने के लिए हाथी के दात होते हैं दिखाने के लिए ही एक और खाने के लिए ही वैसा ही मोधी जी का है दिखाने का एक खाने का एक अब इससे ज़्यादा नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं एक तो जनगर ना चाहता हूँ, बैकवर्ड क्लास लोग मजबूत हो जाओ, लेकिन दूसरे लोग भी मजबूत बनना, इसमें भी हम कॉंग्रेस पार्टी भी स्वास रखती हैं। सबको समान, सबको फाइदा होना, इस रास्ते पर हम चलना हैं। और महिला एक रिजर्वेशन, हमारे माँ बहें नहीं उदर बैटे हैं, मैं देख रहा हूँ, जरा अशोग जी और हमारे कॉंग्रेस अद्ध्यक्ष, तुम महिलाओं को इधर जगाई नहीं देते, या तो देखा हूँ, एक ही मीटिंग में नहीं, मैं छे मीटिंग में देख रहा हूँ, या उदर बिटाते हैं, या इदर बिटाते हैं, बीच में मर्दों को बिटाते हैं, पुर्शों को बिटाते हैं, तो उन मापहिनें के लिए, सोन्या गांधी जी ने, राहूल गांधी जी न यहां पर बैटे हुए सभी सात्यों में से किसी ना किसी, आत्मी मंत्री पद्ध हो। तब से हम लड़ रहे। ये चैसा कि हम जिल्ळा पंचायत तालो का पंचायत और ग्राम पंचायत के लिए लड़े। और महिलाओं को रिजर्वेशन मिला, आज महिलाओं जिल्ळा पंचायत के अथिक्ष बने हैं। अभी एक मैला अध्यक्ष बनके हमारे पास जो आये थे, उन्होंने शुरू में तक्रीर की, यह सब कॉंग्रेस पार्टी जो गरीबों को पावर देना है, शक्ती देना है, मैलाओं को शक्ती देना है, वो देती रही है, नहीं तो आज कोई यसी, यस्टी, बैकवर्ड मैला अध्यक्ष नहीं बनती थी, यह नहीं बनता था, यह देन है, राउल गांजी, यह देन है, कॉंग्रेस पार्टी का, हम उसी डंग से, पार्लमेंट और असेम्मली में लाना चाहते थे, उसके लिए हमने काम किया, लेकिन हमारा जो लाया हुआ बिल था, वो उस वक्त, यही भी बीजेपी वालों ने फेल करा दिया, उसको सपोर्ट नहीं किया, तो गिर गया, लेकिन आज, मोदी जी आके बोलते है, भाईयों और भेनों, हमने वो पिल लाया, और कांग्रेस वालों ने बेदिली से उसको सपोर्ट किया, मज़बूरन सपोर्ट किया, अरे मजबूर सपोर्ट पैदा तो हमने किया शुरू तो हमने किया हम बेदिली से सपोर्ट करते हम तो दिल से चाहते हैं कि महिला ऊपर आए और कॉंग्रेस पार्टी में ही एक ऐसी व्यवस्ता है महिला हमारी प्रदान मंत्री बनी यूपे की चेर परसन महिला बनी हमारी स्पीकर पहली स्पीकर महिला बनी हमारी पहली जो राजसबक हमारे राश्टपती बनी वो भी तुमारे राजस्तान के गवर्नर थे पहले उन्हों राश्टपती महिला को बनाए पहली वो भी सब चीज पहला हमारे हाथ से हो तुम सब बात में हमारा देखके कौपी कर रहे हैं हमारा रेकिन हमारा तो कौपी है कौपी राइट तुम लेना चाहते हो लेकिन कभी जनता आपको कौपी राइट नहीं देंगी नहीं भूलेगी कि कांग्रेस ने जो काम किया वो हमेशा वो आज भी याद रखते हैं, आने वाले दिनों में भी याद रखते हैं, तो मैं इतना कहते हुए, मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूँ, इतनी कड़ी धूप और सुबह से आप लोग यहां बैटे हुए हैं, अपनी बात सुनने के लिए और कांग्रेस पार्टी को मदद करन इसलिए मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूँ, सबको नमस्कार.